Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद। कृष्ण भावनामृत इतनी दिव्य व सुंदर वस्तु है कि इसके प्रभाव से भौतिक भोग स्वतः नीरस हो जाता है। ये वैसा ही है जैसे भरे रेगिस्तान में किसी प्यासे व्यक्ति को प्रचुर मात्रा में मीठे पानी का पान करने को मिल जाए। तो चलिए आज जल्दी से भगवत गीता के उन सुनहरे पन्नों को खोलें और भगवान के अमृत वचनों का पान करके अपनी प्यास को शांत करें। आज हम साठवां श्लोका करेंगे। साठवां श्लोका, यततो ह्यापि कौन्तेय पुरुषस्य विपिश्चितः इंद्रियाणि प्रमाथीनि हरन्ति प्रसभं मनः। अर्थात हे अर्जुन, इंद्रियां इतनी प्रबल और वेगवान हैं कि वे उस विवेकी पुरुष के मन को बलपूर्वक हर लेती हैं जो उन्हें वश में करने का भी प्रयत्न करता है। अब अनुवाद के अनुसार भगवान इसमें अर्जुन जी को इंद्रियों की प्रबलता के बारे में बता रहे हैं। वे कह रहे हैं कि इंद्रियां इतनी वेगवान और प्रबल हैं कि वे पल भर में ही विवेकी पुरुष के मन को विचलित कर लेती हैं और माया में फंसा देती हैं। यहाँ पर अनेक उदाहरण हैं। उनमें से एक है महर्षि विश्वामित्र और मेनका का। कैसे उनकी इंद्रियां विषय भोग में लग गईं और वे अपना मुख्य लक्ष्य भूल गए और मेनका के साथ विषय भोग में लग गए, जबकि वे कठिन तपस्या व योग कर रहे थे। मन को भगवान कृष्ण में लगाए बिना मनुष्य भौतिक कार्यों को बंद नहीं कर सकता, क्योंकि जब आपका मन भगवान श्री कृष्ण के चरणारविंदों में लग जाता है तो दिव्य रस का अनुभव होना अपने आप शुरू हो जाता है और सारी इच्छाएं अपने आप धीरे-धीरे खत्म होने लगती हैं। आज का सुविचार, हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम मीरा जी के सिर्फ इसी पद को अपने मन में उतारें। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई। अर्थात गोपाल जी को छोड़कर मेरा कोई भी अपना नहीं है, सिर्फ एक गोपाल जी ही हैं जो कि मेरे अपने हैं। हमें अनेक ऋषि मुनि, ज्ञानी और विद्वानों की नकल तो नहीं करनी चाहिए, लेकिन उनकी कही हुई बातों को हमें अपनाना चाहिए, जिससे मानने से हमारा कल्याण हो जाएगा। और वो सभी सिर्फ एक ही बात कहते हैं, नाम जप। तो जपते रहिए, Hare krishna Hare krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, और खुश रहिए।
इसी के साथ भगवत गीता यथारूप का साठवां श्लोका पूरा हुआ। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए और हमेशा खुश रहिए। Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद।